श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, शनिवार के दिन आप एक छोटा सा उपाय कर लें, आपके समस्त दुख दूर हो जाएंगे। पीपल के वृक्ष में शनि देव का वास होता है। पीपल के वृक्ष के गुण शनि से काफ़ी मिलते हैं। इसके अलावा पीपल को शनि के इष्ट श्री कृष्ण का स्वरूप माना जाता है। पीपल के संबंध में पिप्पलाद मुनि ने ही शनि को दंड दिया था। तब से माना जाता है कि पीपल के वृक्ष की पूजा करने से शनि की पीड़ा शांत हो जाती है। पीपल के वृक्ष की उपासना किसी भी रूप में करने से शनि कृपा बनती है और आपकी ज़िंदगी में जो भी दुख होता है उसको दूर करने के लिए शनिवार का दिन बहुत ही खास होता है। यदि आपको लगता है कि आपके जीवन में सब कुछ अच्छा चल रहा था लेकिन अचानक से तरक्की रुकने लगी है और धन नष्ट होने लगा है या जीवन में कई ऐसी दुर्घटनाएं होने लगी हैं, तो आप शनिवार के दिन यह उपाय ज़रूर कर लें जो हम आपको बताने वाले हैं। आपको एक छोटा सा उपाय करना है। इसके लिए आपको एक काले कलर का धागा चाहिए, रेशमी धागा होना चाहिए। वह धागा आपको सवा मीटर ले लेना है। सवा मीटर धागा ले लें रेशमी काले कलर का। उसके अलावा आपको तिल के तेल का एक दीपक तैयार करना है। मिट्टी का दीपक होना चाहिए और उसमें थोड़ी सी काली तिल डाल लें आप उस मिट्टी के दीपक में। और आपको प्रसाद रखना है थोड़ा सा। आप चाहें तो मीठे में कुछ रख सकते हैं या फिर आप शनिदेव के लिए उड़द की दाल से बने हुए कोई भी पकवान बना करके रख सकते हैं। वड़े बनाकर रख लें, कुछ मीठा करके उसमें, जैसे कि मीठे वड़े होते हैं वैसे बना लें, उड़द की दाल के पकौड़े बनाकर रख लें। ऐसा कुछ हमें भोग लगाने के लिए चाहिए तो आप ऐसा कर सकते हैं। थोड़ा सा आप बताशा या मिश्री भी रख सकते हैं। अब आपको जाना है किसी भी पीपल के वृक्ष के नीचे। शाम के समय आपको जाना है, करीब सात बजे करीब जाना है आपको, छः सात के बीच में जाइए और आपको वो सामग्री लेकर के थाली में रख कर के ले जानी है और पीपल के वृक्ष के नीचे जाकर सबसे पहले दीपक को प्रज्वलित करना है। दीपक प्रज्वलित करने के बाद में आपको जो धागा है उसे पीपल की एक डगान में बांध देना है। करीब तीन बार उसे लपेट दें, तीन या पांच बार, और उसे गठान लगाकर छोड़ दें। बस ऐसा करना है और भोग लगा देना है वहाँ पर। और आप हाथ जोड़कर शनिदेव का स्मरण करें। शनि श्लोक आते हो तो वो जाप करें। आप चाहें तो हनुमान भगवान का हनुमान चालीसा का पाठ भी कर सकते हैं। हनुमान जी का स्मरण करते हुए भी इस उपाय को कर सकते हैं। शनिवार का दिन हनुमान जी का भी होता है और शनिदेव का भी होता है। पीपल के वृक्ष में तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है। इस उपाय के करने से आपके समस्त दुख दूर हो जाएंगे, धन की आवक शुरू हो जाएगी, अचानक से आकस्मिक धन आपको प्राप्त होने लगेगा। इस उपाय को पूरी निष्ठा और श्रद्धा से करिएगा, पूरे विश्वास के साथ करिएगा, तभी यह सिद्ध होता है। और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। मिलते हैं अगले।